नमस्कार दोस्तों हुँ दवल एक बार फिर से स्वागत करता हूं मेरी चैनल हुँ दवल पे बात आज हम करेंगे आलिया बट की जो की बॉलीविर की बहुती बड़ी सुपर स्टार है यंग स्टार यंग यूद आइकोन है आज बात उनकी करेंगे सुत्रों के हवालों से ख स्टार ने खोलिए अपनी यूटूब चैनल आखिर क्या जरूरत बढ़ गई आलिया बट जैसी सुपर स्टार अपनी खुद की यूटूब चैनल खोल लेगी जानिये का इस पूरे वीडियो में आलिया बट के यूटूब चैनल के बारे में तो वीडियो को एंड तक सबसे पहले और आप मेरा वीडियो फेस्बुक पे देख रहे हैं तो फेस्बुक पेच को लाइक करा ना भूलिएगा उन्होंने पिछले सब्ता खोलिए अपनी खुद ki YouTube चैनल क्या आलिया बट के पास कोई काम नहीं है अभी ऐसा नहीं है दोस्तोทो लोगों की सोज जिसके पास काम नहीं होता है वो यूटूब चैनल खोल के बैठ जाता है लेकिन हकीकत कुछ और ही है यूटूब के फाइदे बहुत है नहीं तो यह सूपर स्टार लोग क्यों इतने फैमस होके भी यूटूब चैनल खोलते है आलिया बट ने पिछले सब्ता ऐलान किया है अपने यूटूब चैनल पर कि कि मैं अपनी खुद की यूटूब चैनल खोल रही हूँ और वहां पर मैं आपको फिल्मों के बारों में बताऊँगी मेरे जो सूटिंग है यूटूब लेती हूंसके बारे में बताऊँगी तो ऐसे सौट सोट वीडियों को बताने वाली है अल्येता लेकिन इसी मकसद से से खोला हुआ है यूटूब चैनल आलिया बट की चैनल खुलते ही कुछी दिनों में बहुत सारे यानि कि लाखों में उसके सब्सक्राइबर हो गए और वीडियो में लाखों व्यूज आने लगे है वह तो फिल्म स्टार है फैमस है इसलिए यह तो होना ही दा लेकिन इसके पीछे का राज क्या है क्या वह वाकई सोशल मीडिया के माध्यां से लोगों से जूड़ना चाहती है या मकसद कोई और है और दोस्तों उनके पास फिल्मों का बंडार है ऐसा नहीं है और यूटूब का जो बैनिवीड है यह जो टेक्नोलोजी है यूटूब की उसका वो अपने केरियर में बेनिफिट लेना चाहती है हम बात करें मुखेळ चम्ना जिन्होंने सकतीमान इसओर करें आप कही है कि वो यूटूब चेनल खुदका बना रही दोस्तो आज के माध्यम में TV देखना लोगों ने कम कर दिया है और YouTube पर लोग ज्यादा समय बिदाते हैं आप मानो यादा मानो आज के जो नए टीवी भी आ रहे है वो भी स्मार्ट टीवी आ रहे है और उसमें भी लोग YouTube देखना चैनल से ज्यादा पसंद करते हैं और यूटूब का ग्रोथ हो रहा है सबसे बड़ा सर्च एंजिन गूगल सर्च एंजिन है लेकिन उसे कोई मात दे सकता है तो उसका खुद का यूटूब वीडियो सर्च एंजिन जी यहां दोस्ते यह असकती है यूटूब का वीडियो सर्च एंजिन तो यहां बात करने वाले आलिया बट का जो भी यूटूब को प्रमोशन करना ही है जी हाँ दोस्तों उन्होंने बहुत ही दिमाग लगाया हुआ है क्योंकि आज जो भी फिल्म है जो भी फिल्मों का प्रमोशन होता है वो सोशल मीडिया के द्वारा होता है चाहे वो फेस्वूक हो या यूटूब क्योंकि टीवी के माधियम से प्रमोशन करना अब जोकमी हो गया है जोकमी इसलिए कि उनको उनकी टाइक के ओडियंस सायल माधियम से आलिया बट ने सोचा कि क्यों ना मैं इतनी इतनी सूपर पॉपिलर हूँ तो क्यों ना इस बैटी गंगा में हाथ दो लिया जाया और यूटूब के माधियम में सबके साथ रूबरू हो के मेरी फिल्मों का खुद मेरी यूटूब पर भी प्रमोशन करना पड़े एक बिजनेस वूमन के रूप में वह बहार आ रही है दिरे-दिरे एक्रेस में से यह बहुत ही बड़ा मोड है उनके केरियर का तो आई वीश आलिया बट आप यूटूब के माधियम से ज्यादा पॉपिलर हो जाए आपकी फिल्में बहुत चले और आप जिंदगी में हमे इससे पहले आपको यह वीडियो पसंद आए तो नीचे का लाल बटन दबाके लाइक कर दीजेगा और वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के शेर करना का भूलिएगा अपनी राय जरूर लिखे कि क्या आलिया बट को यूटूब चैनल खोलनी चाहिए थी या नहीं नीचे कमेंट में जरूर लिखेगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में हूंग दावल